हेलो दोस्तों, मैं सुरेंद्र प्रजापति, मेरे YouTube channel science academy hub पर आपका स्वागत है। और दोस्तों, मेरे चैनल को subscribe and video like and share ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you. अब आगे चलते हैं। यह है चैप्टर नंबर ट्वेल्व साइंस की बुक है, यानी टेंथ क्लास साइंस की बुक का। तो हमने पिछले वीडियो में देख लिया था, तीनों वीडियो के अंदर देख लिया था क्या क्या देखा था वो भी देखते हैं। सबसे पहले हमने देखा था करंट I बराबर क्यू अपॉन टी, यानी करंट आई बराबर क्यू अपॉन टी देखा था हमने पहले। ये होता है धारा, करंट, यानी यानी किसी समय में कितने आवेश प्रवाहित हो रहे थे। माना कि ये कोई चालक तार है, इसमें कितने आवेश प्रवाह हो रहे हैं, इत, इतनी सेकंड में इतने आवेश प्रवाह हो रहे हैं, तो इसकी दर हो गई। हम बोल सकते हैं विद्युत आवेश के प्रवाह की दर को, चालक तार के अंदर विद्युत आवेश के प्रवाह की दर को विद्युत धारा कहते हैं। और अब आगे देखते और क्या पढ़ा था, विद्युत परिपथ जैसे सर्किट आता है, यानी जो विद्युत धारा का सतत एवं बंद पथ विद्युत परिपथ कहलाता है। और सर्किट के अंदर क्या क्या होता है, चालक तार, बैटरी, स्विच, बल्ब आदि जुड़े होते हैं। सही बात। अब potential difference यानी विद्युत विभवांतर, ये क्या होता है, यानी कोई चालक तार में, किसी चालक तार में एक बिंदु से, किसी चालक तार में इस एक बिंदु से इस एक बिंदु तक है, यानी एकांक आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में जो कार्य करना पड़ता है ना, जो कार्य करना पड़ता है वही है विद्युत विभवांतर। जैसे कि एकांक आवेश, ये कार्य बटा क्यू, ये होता है विद्युत विभवांतर, ये करंट धारा, यानी एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक एकांक आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में जो कार्य करना पड़ता है उसे विद्युत विभवांतर कहते हैं। और हमने देखा था Ohm's law, V बराबर I R, विद्युत विभवांतर V बराबर I R. Ohm's law क्या बोलता है कि कुछ चालक तार में, धातु के तार में एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक है, यानी विभवांतर और उसमें से प्रवाहित होने वाली धारा के समानुपाती होता है। सही। अभी समानुपातिक ये चिन्ह उसको हटाएंगे यानी बराबर करेंगे तब ये एक कांस्टेंट आएगा आर, जिसे बोलते हैं हम प्रतिरोध। सही। ये ये सब इम्पोर्टेंट इस चैप्टर के लिए याद रखना।
और धारा को मापना, मापने के लिए एम, इस एमीटर का काम करते हैं जो श्रेणी क्रम में लगाया जाता है। और विभवांतर को मापने के लिए वोल्ट मीटर जो पार्श्व क्रम यानी समांतर क्रम में लगाया जाता है हमेशा। और हमने आगे देखा था जैसे कि इस समीकरण से ही ये प्रतिरोध वी अपॉन विभवांतर अपॉन धारा, ये भी हो सकता है, ये फॉर्मूला बन सकता है, इससे ही बन सकता है, यानी ये इम्पोर्टेंट, इसको ही याद रख लो बस। और इससे ही ये भी बन सकता है वी अपॉन आर. अब देखो इस एक समीकरण से ये दो दो बन गई, तो ये मोस्ट है, तो इसको आप याद रख लो Ohm's law. और आगे यानी प्रतिरोधकता, प्रतिरोधकता क्या होती है, resistivity, ये रो, रो तो रो कैसे आएगा, और सबसे प्रतिरोध है ना, प्रतिरोध धारा के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी कि धारा, ये प्रतिरोध ज़्यादा होगा तो धारा कम होगी, धारा ज़्यादा होगी तो प्रतिरोध कम होगा। तो ये रो यानी resistivity प्रतिरोधकता वो कैसे है, यानी लंबाई के प्रतिरोध लंबाई के समानुपाती होता है। यदि कोई लंबा तार है, मान लो ये है और इससे लंबा एक और आ गया, मान लो ऐसे ये एक छोटा तार, मान लो ये कोई छोटा तार है और ये लंबा तार है, तो प्रतिरोध लंबे वाले का ज़्यादा होगा, यानी तो ये लंबाई के समानुपाती और अनुप्रस्थ काट के व्युत्क्रमानुपाती होती है। तो इससे हम ऐसे लिख सकते हैं ना, आर समानुपाती एल अपॉन ए। अभी ये इस चिन्ह को हटाएंगे, हम समानुपाती चिन्ह को हटाएंगे तो क्या आएगा, रो आएगा, उसे बोलते हैं हम resistivity प्रतिरोधकता। तो आर बराबर रो एल अपॉन ए, ये हो गया अपना प्रतिरोध। अब प्रतिरोधकता ये भी इम्पोर्टेंट है, याद रखियो। और रो प्रतिरोधकता resistivity रो बराबर आर ए अपॉन एल। और हमने देखा था इसका ऐसा ही मात्रक भी, यानी आर प्रतिरोध का तो ओम होता है, इसका हो जाएगा मीटर स्क्वायर और इसका हो जाएगा मीटर, तो मीटर से मीटर कैंसिल, तो ओम मीटर हो गया, सही।
अब हम आगे करते हैं क्वेश्चंस, जो हमारे चैप्टर में क्वेश्चंस हैं वो क्वेश्चंस करते हैं। चलो आगे, चलो अब देखते हैं। एक एग्जाम्पल दे रखे हैं, यानी बुक में एग्जाम्पल है। यदि किसी विद्युत बल्ब के तंतु का प्रतिरोध, हाँ, और विद्युत बल्ब यानी बल्ब के तंतु किससे बने होते हैं? टंगस्टन से, ये भी याद रखना, तंतु टंगस्टन के बने होते हैं। प्रतिरोध 1200 ओम है, तो यह बल्ब पे 220 वोल्ट स्रोत से कितनी विद्युत धारा लेगा? कि अब देखते हैं आगे क्या क्या दे रखा है वो देखो पहले, यानी ये है। अब देखते हैं इसका आंसर। पहले दे रखा है प्रतिरोध आर बराबर, यानी सबसे पहले दे रखा है इसके अंदर प्रतिरोध आर बराबर 1200 ओम, फिर दे रखा है विभवांतर यानी ये वोल्ट 220 वोल्ट। तो स्रोत से कितनी धारा लेगा? तो Ohm's law क्या बोलता है, यानी किसी धातु के तार के दो सिरों के मध्य विभवांतर और उसमें से प्रवाहित धारा के वो समानुपाती होता है, तो वही हमारा काम आएगा V बराबर I R. तो V दे रखा, R दे रखा, आ धारा आ जाएगी R I V 220 वोल्ट, और क्या दे रखा प्रतिरोध 1200 ओम। विद्युत बल्ब का निकाल रहे, विद्युत बल्ब धारा कितने लेगा, देख लो। लगभग लगभग आएगा इसका मान पॉइंट अट्ठारह एम्पियर आ गया इसका तो सही। V बराबर I R, I और V ये ऊपर V हो जाएगा, यानी कि हम ऐसे देखते हैं V upon R, V upon R I है हमारा धारा करंट है, तो ये लो देख लिया। अब अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन क्या बोलता है, यदि किसी विद्युत हीटर, इसके अंदर हीटर दे रखा है, हीटर की कुंडली का प्रतिरोध 100 ओम है, तो ये विद्युत हीटर स्रोत है, यानी स्रोत 220 वोल्ट का ले रखा है ये, तो ये कितनी धारा लेगा, इसका क्वेश्चन करते हैं अब आंसर। पहले दे रखा है आर 100 ओम एंड विभवांतर यानी वोल्ट ये 220 वोल्ट दे रखा है। अब यही लगेगा यहाँ पर भी, वही V बराबर I R 220 वोल्ट, और इसको एक से कर सकते हैं, यानी करंट निकालना है हमें धारा, तो I बराबर V अपॉन आर. तो 220 वोल्ट ये प्रतिरोध ये हमारी करंट, तो कितना आ जाएगा, ये लो जीरो से जीरो कैंसिल और दस का इसके अंदर भाग देते हैं दो पॉइंट दो एम्पियर। यानी हमने पहले इस क्वेश्चन में ले रखा था कि विद्युत बल्ब, तो बल्ब है तो बल्ब तो कम धारा ही तो ग्रहण करेगा ना, और ये हीटर है दूसरे में तो हीटर ज़्यादा ग्रहण करेगा तो धारा। तो ये देखो इसके अंदर आई है पॉइंट अट्ठारह एम्पियर, इसमें दो पॉइंट दो एम्पियर आई है। सही, एक बार क्वेश्चंस को देख लो, आंसर देख लो ये। चलो अब आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोलता है, जब कोई विद्युत हीटर विद्युत स्रोत से चार एम्पियर विद्युत धारा लेता है तब उसके टर्मिनलों के बीच विभवांतर साठ वोल्ट है। उस समय विद्युत हीटर कितनी विद्युत धारा लेगा जब विभवांतर को 120 वोल्ट तक बढ़ा दिया जाता है। ये 120 वोल्ट बाद में बढ़ाया जाता है, पहले टर्मिनलों के बीच 60 वोल्ट है, यानी कोई विद्युत हीटर है उसमें विद्युत स्रोत से चार एम्पियर विद्युत धारा लेता है कि ये आई हो गया चार एम्पियर विद्युत धारा लेता है स्रोत से, तब उसके टर्मिनलों के बीच, यानी ये कोई दो सिरे होते हैं उसके बीच में साठ वोल्ट का है विभवांतर क्या है, साठ वोल्ट है। सही। फिर उस समय विद्युत हीटर कितनी विद्युत धारा लेगा जब विभवांतर को 120 वोल्ट बढ़ा दिया जाता है, यानी 60 से 120 वोल्ट बढ़ा दिया जाता है तब कितनी लेगा। चलो इसको सोल्व करते हैं। वही V बराबर I R, तो यहाँ से हम पहले इसका प्रतिरोध निकालते, प्रतिरोध कितना है, R बराबर V अपॉन I। सही, V दे रखा है हमें साठ, I दे रखा है चार, तो कितना आ जाएगा पंद्रह, पंद्रह चौक साठ, तो ये हो गया पंद्रह ओम। सही। अब बोल रहा है क्वेश्चन 120 वोल्ट तक बढ़ा दिया जाता है, इसे 120 वोल्ट तक बढ़ा दिया जाता है, तो कितनी धारा लेगा फिर ये, कितनी धारा लेगा। तो देखते हैं आई बराबर V अपॉन आर. अब 120 वोल्ट है यहाँ पर, विभवांतर कितना है 120 वोल्ट, तो 120 और ये प्रतिरोध भी निकाला था 15, तो कितना हो जाएगा ये तीन से काट देते, तीन पंद्रह, तीन चौक बारह चालीस, फिर पाँच घंटे चालीस, आठ आठ एम्पियर की धारा लेगा ये। सही, एक बार देख लो। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अभी ये क्वेश्चन देखते हैं क्या बोल रहा है। किसी धातु के एक मीटर लंबे तार का 20 डिग्री सेल्सियस पर विद्युत प्रतिरोध। अब ओम ने क्या बताया था कि ताप व दाब, यानी तार का ताप और दाब समान रहना चाहिए ना, ये इम्पोर्टेंट है, डायरेक्ट भी पूछ सकता है आपको, तो ये याद रख लिया। यानी 20 डिग्री सेल्सियस पर विद्युत प्रतिरोध 26 ओम है। यदि तार का व्यास 0.3 मिलीमीटर है तो इस ताप पर धातु की विद्युत प्रतिरोधकता resistivity क्या होगी। यानी कोई मोटा तार है उसका व्यास, यानी कि ये कोई तार है ऐसा, इसका अनुप्रस्थ काट तार ये है, तो ये वाला इसका अनुप्रस्थ काट का, ये अनुप्रस्थ काट, तो इसका व्यास है ना, इसका व्यास वो है पॉइंट तीन, इसका व्यास पॉइंट तीन मिलीमीटर, मिलीमीटर दस की घात माइनस तीन मीटर हो जाएगा। यानी इसको हम कन्वर्ट करेंगे मीटर में, पॉइंट तीन इंटू दस की घात माइनस तीन। अब ये पॉइंट है, इसको हटाएंगे तो यह हो जाएगा दस की घात माइनस चार हो जाएगा, यानी कि तीन इंटू दस की घात माइनस चार मीटर हो जाएगा। सही। अब क्या बोल रखा है, हमें तो प्रतिरोधकता ज्ञात करनी है। हमने देखा था आर बराबर रो एल अपॉन ए, तो ये प्रतिरोधकता ये ज्ञात करनी है हमें। तो रो बराबर आर ए अपॉन एल, ये लो, इससे हम ज्ञात कर लेते हैं अभी। देख, देखो कैसे, आर हमें दे रखा है छब्बीस ओम है, एंड ये क्षेत्रफल ये निकालना है हमें, वो कैसे निकाले देखते हैं। यानी पाई आर स्क्वायर, इस अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर. तो pi R square, R R कितना दे रखा हमें, तो व्यास दे रखा है, त्रिज्या नहीं दे रखी, तो त्रिज्या इसकी आधी हो जाएगी, यानी इसकी आधी मतलब एक पॉइंट पाँच इंटू दस की घात माइनस चार इंटू एक पॉइंट पाँच इंटू दस की घात माइनस चार। क्योंकि आर स्क्वायर है ना तो हम इसको डबल बर हो गया ना। अब क्या आएगा, लंबाई, ये तार कितना लंबा है, ये तार एक मीटर लंबा है। तो अब हम इसे सोल्व करते हैं। सोल्व करेंगे तब क्या आएगा कि देखते हैं, इसे सोल्व करेंगे तो क्या होगा देखते हैं, यानी छब्बीस इंटू पाई का मान होता है तीन पॉइंट एक चार, या होता है यानी पाई का मान होता है तीन पॉइंट एक चार या बाईस बटे सात, ये मान होते पाई के। तो हमने यहाँ पर ले लिया है तीन पॉइंट एक चार, एक पॉइंट पाँच को एक पॉइंट पाँच से इंटू करेंगे दो पॉइंट पच्चीस, दस की घात माइनस चार इंटू दस की घात माइनस चार, ये हो जाएगा दस की घात माइनस आठ हो जाएगा, दस की घात माइनस आठ। तो आप इसे सोल्व कर सकते हो। तो सोल्व करने के बाद हमें प्राप्त होगा एक पॉइंट आठ इंटू दस की घात माइनस सिक्स ओम मीटर, यानी ये प्रतिरोधकता का मात्रक होता है ओम, ओम मीटर होता है, ओम मीटर। चलो अब आगे क्वेश्चन देखते हैं अगला, ये देख लो पहले। अब ये दूसरा एक एग्जाम्पल है, तो ये एग्जाम्पल और देख लेते हैं। बुक का एग्जाम्पल है, इम्पोर्टेंट है, यानी बुक के सारे क्वेश्चन इम्पोर्टेंट है और एग्जाम्पल भी इम्पोर्टेंट है। एग्जाम में यही पूछे जाएंगे, बाहर से कुछ नहीं आएगा ज़्यादा, बस बुक से ही पूछे जाएंगे। तो देखते हैं क्या है। दिए गए पदार्थ के किसी एल लंबाई तथा ए मोटाई के तार का प्रतिरोध, यानी एल लंबाई का है, एल लंबाई ए मोटाई यानी क्षेत्र ए के का तार का प्रतिरोध चार ओम है। क्या बोला है, चार ओम है। इसी पदार्थ के किसी अन्य तार का प्रतिरोध क्या होगा, यानी इसी पदार्थ के किसी अन्य तार का, अन्य तार का प्रतिरोध क्या होगा जिसकी लंबाई एल वाई टू तथा मोटाई टू ए हो, जिसकी लंबाई एल डैश बोल लेते, ये एल वो ये अन्य, अन्य तार ले, ले रखा है, तो एल डैश बराबर एल वाई टू है और ये ए डैश बराबर हम बोल सकते इसे टू ए ले रखा है, सही।
प्रथम तार में क्या बोल रहा है, ये फर्स्ट तार और ये ये वाला तो फर्स्ट वाला तार हो गया और ये वाला हो गया सेकंड वाला तार। तो फर्स्ट वाले तार में क्या बोला है, आर वन, आर वन मान सकते हैं हमें, क्योंकि फर्स्ट तार यानी एक पहले वाला तार, आर वन बराबर क्या होता है, रो एल अपॉन ए होता है। तो एल एल दे रखा है इसके अंदर लंबाई और ए ए दे रखा है मोटाई अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, और ओम दे रखा है चार ओम। तो हम ये बोल सकते हैं ये चार ओम है, ये लो, ये बोल सकते हैं। अब सेकंड यानी सेकंड तार क्या दे रखा है, सेकंड तार को हम आर टू बराबर rho L dash upon A dash. अब एल डैश क्या दे रखा है, रो एल वाई टू, और ए डैश क्या दे रखा है, टू ए, सही। अब ये दो तो नीचे आएगा तो ये हो जाएगा फोर ए, तो rho L upon four A हो गया, सही। अब फर्स्ट वाले तार के अंदर क्या देगा, rho rho L upon A का मान चार ओम दे रखा है, तो रो एल अपॉन ये रो एल अपॉन ए का मान हम क्या रख सकते हैं यहाँ पर, चार रख सकते हैं ना। तो चार बटे चार कितना आ जाएगा, आर टू, आर टू आ जाएगा एक ओम, सही। देख लो एक बार इसको कि क्या बोला है कि फर्स्ट तार की लंबाई एल है और अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल उसका ए है और उसका प्रतिरोध आर दे रखा। फिर इसी पदार्थ के, यानी पदार्थ तो वही है, अभी पदार्थ चेंज हो जाता हो जाता तो यहाँ पर प्रतिरोध भी चेंज हो जाता, यहाँ पर ये सब चेंज हो जाता, आर टू आर वन ये चेंज। तो अन्य तार का प्रतिरोध क्या होगा जिसकी लंबाई, कोई सेकंड है तार है उसकी लंबाई एल वाई टू है और मोटाई कर दी इसकी दो, यानी छः, इसका अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल दो गुणा कर दिया उससे। तो हम आर वन बराबर आर बराबर क्या होता है, रो एल अपॉन ए। तो हमें दे रखा है पृष्ठ तार का प्रतिरोध चार ओम और आर टू दे रखा है, यानी आर टू में ज्ञात करना, क्या बोला है कि अन्य तार का प्रतिरोध क्या होगा, तो हमें सेकंड वाले तार का प्रतिरोध ज्ञात करना। तो ये लो, आधा, यानी एल वाई टू दे रखा है, टू ए दे रखा है, दे रखा है हमें क्वेश्चन में, कुछ नहीं करना, बस फॉर्मूला याद रखना है और उसमें ही पुट करना है हमें। Rho L upon A, rho L upon A का मान चार ओम दे रखा है, तो चार ओम यहाँ पर रख देंगे तो ये हो जाएगा एक, एक ओम आएगा, यानी सेकंड वाले तार का प्रतिरोध एक ओम आ जाएगा। Thank you. प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा।